नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, जैसा कि आपको पता है, हमने आपका deled 4th semester के लिए मैथ स्टार्ट किया था, जिसमें आपका सेकंड लास्ट चैप्टर हम करा रहे हैं। इससे पहले हमने थर्टीन चैप्टर तक आपके ऑलरेडी कंप्लीट करा दिए हैं और आपका फोर्टीन चैप्टर चल रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो नंबर टू आज आपके लिए जाने वाला है। वीडियो नंबर वन मैंने आपको दिया था, तो आपने आशा करते हैं वो देख लिया होगा और अच्छे से आपने उसके जो कॉन्सेप्ट बताया गया था समलंब चतुर्भुज के बारे में, यानी trapezium के बारे में, आपके वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। ओके, तो चलिए चलते हैं आज दूसरे चतुर्भुज के बारे में बात करते हैं, यानी समांतर चतुर्भुज Parallelogram के बारे में हम बात करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपके सभी कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर हो पाएँ। ओके, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए साथियों, आप इन्हें स्क्रीन पे देख सकते हो, ये समांतर चतुर्भुज है जिसे हम इंग्लिश में बोलेंगे Parallelogram. तो यहाँ पे आप देख सकते हो उस चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ, देखिए लिखा हुआ है कि वह वह चतुर्भुज यानी उस चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ यानी आमने सामने की भुजाएँ प्रत्येक युग्म समांतर हो। प्रत्येक युग्म, आपने जब अभी हमने इससे पहले किसके बारे में बात करी थी, तो पहले हमने बात करी थी किसके बारे में, समलंब चतुर्भुज के बारे में, जिसमें हमने कहा था कि इसका एक युग्म क्या हो, एक युग्म इसका आपका समांतर होना चाहिए, यानी ये भुजा ये भुजा समांतर हो जाए, चाहे आपकी ये भुजा इस भुजा के समांतर हो जाए। तो इसमें कंडीशन थी कि आपका कम से कम एक होना चाहिए, तो कम से कम क्या एक होना चाहिए। तो इसमें तो ये कंडीशन फॉलो हो जाती है। तो आपका अगर एक समांतर भुजाएँ हैं, आपने सामने की भुजाएँ समांतर हैं, फिर भी आप इसको क्या बोलोगे, समलंब चतुर्भुज बोल दोगे। अब यहाँ पर जो आपका समांतर चतुर्भुज होता है, इसमें क्या होता है, इसमें दोनों भुजाएँ आपकी समांतर होनी चाहिए, यानी कि आप यहाँ पे देखेंगे तो ये भुजा और ये भुजा इसके समांतर होनी चाहिए और ये भुजा ये भुजा के समांतर होनी चाहिए। यानी कि आप देखोगे तो इसमें जो दोनों युग्म बने हुए हैं, आपका अगर ए बी भुजा देखोगे तो ए बी भुजा जो है वो किसके पैरेलल है, ए बी भुजा पैरेलल किसके है, तो पैरेलल ये किसके है, डी सी की है या सी डी की है, ठीक है, ये आपका पैरेलल हो गया। इसी प्रकार से आप देखेंगे तो डी ए भुजा जो है वो आपकी पैरेलल होगी किसके, बी सी के, बी सी के, तो बी सी के होगी। तो इस तरीके से इसमें दोनों जो युग्म होंगे वो पैरेलल होने चाहिए, तभी ये आपका समांतर चतुर्भुज बनेगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो लैंग्वेज के अंदर भी ये चीज़ लिखी हुई है। तो ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है जिसमें ए बी पैरेलल है डी सी के और बी सी पैरेलल है ए डी के। तो ये समांतर चतुर्भुज का जो आपका प्रतीक होता है वो आप देख सकते हो, ये दो पैरेलल लाइंस पड़ी होती हैं, वही आपकी यहाँ पे देख सकते हो आप ए बी सी डी को प्रकट करते हैं समांतर चतुर्भुज में। तो आप ये देखिए आपका नीचे समांतर चतुर्भुज बना हुआ है जिसे आप देख सकते हो।
ठीक है, अब इसमें हम बात करेंगे कि जो इसकी जो हाइट होती है, यानी अगर जैसे मान लो कि ये भुजा ए है, ये पूरी ए भुजा है, यहाँ से यहाँ तक की जो आपकी भुजा है वो ए है, और यहाँ पर भी आपकी क्या है, ये आपकी ए है। ठीक है, अब यहाँ पर ये आपकी बी है, ये आपकी बी है, क्योंकि आपको बताया था कि इसकी जो आमने सामने की भुजाएँ होंगी वो कैसी होंगी, वो आपकी समांतर होंगी, यानी समान अंतर पर आपके रह रही होंगी। तो अब यहाँ पे मान लीजिए कि आपको हाइट डालनी है, तो इस तरीके से मान लो कि आपने एक हाइट डाल दी, तो हाइट डालोगे 90 अंश के एंगल पे आपने हाइट डाल दी, ये आपकी एच हो जाएगी। ठीक है, ये एच हो जाएगी। अब इसमें जैसे मान लीजिए कि आपसे पूछता है कि इसका परिमाप क्या होगा, तो परिमाप तो आप आसानी से निकाल लोगे, जो पेरीमीटर होता है सभी भुजाओं का योग होता है, यानी आपका ए को जोड़ोगे फिर बी को जोड़ोगे, बी को जोड़ोगे फिर ए को जोड़ोगे, ए को जोड़ोगे फिर बी को जोड़ोगे, इस तरीके से आप जोड़ोगे तो आपका क्या हो जाएगा, आपका परिमाप हो जाएगा। चारों भुजाओं का आपको जोड़ना होता है, यानी तो जिस तरीके से एक रेक्टेंगल का परिमाप होता है उसी तरीके से इसका भी परिमाप हो जाएगा। तो टू कोष्टक में ए प्लस बी, टू कोष्टक में ए प्लस बी आपका इसका परिमाप हो जाएगा। अब अगर आप इसका क्षेत्रफल निकालना चाह रहे हो तो क्षेत्रफल किस तरीके से निकलेगा उसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो क्षेत्रफल के लिए क्या करना होता है, जैसे मान लीजिए आप इसका एरिया निकाल रहे हो, तो एरिया निकालने के लिए आपको जैसे ये बेस है, बेस और बेस पे कौन सी हाइट पड़ी हुई है उसी का आपको मल्टीपल करना होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो क्या करना होगा आपको, तो यहाँ पर ए और एच आप लिख देंगे तो ये आपका एरिया हो जाएगा, ए एच आपका एरिया हो जाएगा। अब मान लीजिए कि यहाँ पर आपका है जो ये जो आपका हाइट है वो मान लीजिए इधर से बढ़ गया इस बेस पर, तो ये जो होगा ये बेस बनेगा, तो यहाँ पर ये एच हो जाएगी, तो यहाँ पर बी एच हो जाएगा, बी एच हो जाएगा। तो इस तरीके से आपकी जो हाइट है, हाइट किससे पड़ रही है, किस बेस पे पड़ रही है, उसके बेस पर आपको इसका क्या निकालना होता है, इसका आपको चतुर्भुज मतलब इसका क्षेत्रफल निकालना होता है। और परिमाप तो आप निकाल ही सकते हो, इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर से इस चीज़ को याद रख लीजिएगा कि इसके जो आमने सामने कोण होते हैं वो आपस में बराबर होते हैं, यानी ये एंगल, ये एंगल आपको जो दिख रहा है ये वाला एंगल डी और एंगल बी के बराबर होगा, एंगल डी एंगल बी के बराबर होगा और एंगल ए एंगल सी के बराबर होगा। ये आपकी प्रॉपर्टीज है। तो आमने सामने के जो एंगल होते हैं वो आपके इक्वल होते हैं, एक दूसरे के बराबर होते हैं। ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी आप याद रखिए। अब इसमें जो एंगल, जो इसके डायगोनल होते हैं, नेक्स्ट प्रॉपर्टी आप देखिए, जो इसके डायगोनल होते हैं, ये जो इसके डायगोनल होते हैं वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी दो समान भागों में ये काट दे। जैसे ये इस, इसकी ये जो लंबाई है इसकी लंबाई के बराबर होगा, यानी इतनी लंबाई और इतनी लंबाई आपस में कैसी होगी, बराबर होगी। इतनी लंबाई और इतनी लंबाई आपस में कैसी होगी, बराबर होगी। ठीक है, तो इस तरीके से आपकी ये क्या करते हैं, समद्विभाजित कर देते हैं। तो इस तरीके से आपकी ये प्रॉपर्टी आपकी बन जाती है। तो ये आपका समांतर चतुर्भुज हो गया और इसमें बताए गए सभी आपके कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए होंगे अच्छे से। ठीक है, अगर किसी में भी आपको अगर डाउट है तो आप ज़रूर से पूछ लीजिएगा।
ठीक है, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा तो आपको यहाँ से सभी जानकारी आपके लिए मिल जाएगी। ठीक है, अब इसमें जो क्षेत्रफल का मैंने बताया कि इस तरीके से अगर मान लो यहाँ पे एक हमने हाइट डाल दिया, ठीक है, हाइट डाल दिया, ऐसे हमने बेस बनाया तो ये वाली भुजा बन जाएगी। तो यानी हाइट और ये वाली भुजा जो भी है आपकी दो सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर जो भी दे देगा उसका आप यहाँ पे मल्टीपल कर दोगे, जैसे दो सेंटीमीटर मैंने दे दिया। इसी प्रकार से मान लो कि इस पे से, मान लो कि इसमें से ले गया, यहाँ से ले गया हाइट और इसको बेस बनाया, तो हाइट और बेस का मल्टीपल ही होता है, तो हाइट और बेस का मल्टीपल कर दोगे आपका आंसर निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप समांतर चतुर्भुज के रिगार्डिंग जितने भी आपके कॉन्सेप्ट हैं जो आपके यहाँ पे यूजफुल हैं, आपके इस लेवल के हिसाब से हैं, वो आपके हमने यहाँ पे बता दिए हैं। और आगे का जो आपका हम चलाएंगे उसमें हम बात करेंगे आयत के बारे में, यानी रेक्टेंगल के बारे में। तो आप नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए इसलिए आप ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Okay, thank you.